हेलो फ्रेंड्स, मैं Adishree आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Aaru Angel vlogs में। गाइस आप देख सकते हैं ये मैंने अपराजिता के पौधे की topiari बनाई है। कैसे इस topiari को बनाना है गाइस, चलिए आज की इस वीडियो में सीखते हैं। शुरू करते हैं आज की वीडियो। चैनल पर कंटिन्यू बने रहिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ आएगा कि कैसे मैंने ये topiari बनाई है। गाइस ये देखिए, ये अपराजिता के पौधे हैं और अभी इनको लगाए हुए मात्र पंद्रह दिन ही हुए हैं। आप देख सकते हैं अभी बहुत छोटे पौधे हैं ये, तो अभी हमें इंतज़ार करना होगा एक महीने बाद की गाइस ये अपडेट है। और आप देख सकते हैं एक महीने में कितनी अच्छी ग्रोथ मेरे अपराजिता के प्लांट की हो गई है। और अब ये संभल नहीं रहा है, इसको रिक्वायर है सपोर्ट की गाइस। तो अब हम इसको सपोर्ट देंगे, topiari बनाएंगे इसकी। तो topiari बनाने के लिए गाइस हमें आप वायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आप किसी बम्बू का इस्तेमाल कर सकते हैं या लकड़ी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो गाइज मेरे पास एक कर्व लकड़ी है, नीम की लकड़ी है, मैं उसका आज यहाँ पर इस्तेमाल करने वाली हूँ गाइज। आपको दिखाऊंगी गाइज कि किस तरह से आप ये topiari बना सकते हो। बेहद ही सुंदर topiari बनने वाली हैं। तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर मेरे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट्स में भी बताएगा कि आज को आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी गाइस। तो गाइस मैंने इसको बाइंड किया हुआ था पौधे को, अब हम उसको खोल देते हैं क्योंकि अब ये बड़ा होने लगा है। और आज हम इसकी topiari भी बनाएंगे। तो मैंने इस लकड़ी का यूज़ कर रही हूँ गाइस, आप देख सकते हैं ये लकड़ी मेरी मुड़ी हुई है, तो एक काफ़ी अच्छी शेप इससे मेरी topiari की बन जाएगी। आज मैं वायर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप चाहो तो इस लकड़ी को इस पोट से इस तरह से यहाँ पर बाहर रख करके बाइंड भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको इसमें अंदर प्रेस डाल दूँगी इस तरह से, मिट्टी में ही मैं इसको डाल दूँगी अच्छे से दबा करके हम इसको मिट्टी में इस तरह से लगा देंगे गाइस। और अब ये जो पौधा है, इस पौधे को आप इसके सहारे सहारे ही चढ़ा देंगे इसको अच्छे से इस पर, तो ये एक बहुत ही सुंदर सी topiari बन जाएगी गाइस। ये topiari बनाने के लिए मैं यहाँ पर कुछ रस्सियाँ जो होती हैं, ये देखिए सुतली, मैं सुतली का भी इस्तेमाल कर रही हूँ गाइस। और ये सुतली इस तरह से हम इस पर अब लपेट देंगे पूरी ही स्टिक पर। ये जो मैंने यहाँ पर एक छोटी सी लकड़ी ली है वहाँ पर। अब ये जो aprajitaplant है मेरा, ये काफ़ी लेंदी हो चुका है, तो अब हम इसको रस्सी की सहायता से गाइस ढीली सी एक नोट लगाएंगे और इसको बांध देंगे इस तरह से। आप देख सकते हो ढीली सी नोट लगाएंगे, बांध देंगे। टाइट नोट हमें नहीं लगानी है क्योंकि जो पौधा वो भी ग्रो करेगा, तो फिर यदि वो बाइंड हो जाएगा तो पौधा अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा। बाद में हम इसको नोट को खोल भी देंगे गाइस, जब पौधा अच्छे से ये जो topiari बना रहे हैं हम लकड़ी की, जब लकड़ी पे अच्छे से ये पौधा चल जाएगा तो बाद में हम इसको खोल देंगे, इसलिए हम इन ये ढीली सी नोट लगाई है। और सारी रस्सी आप इस लकड़ी पर जो ये हम आपके पास स्टिक है इस पर अच्छे से लपेट देंगे गाइस।
और जो हमारी ये बेल है अपराजिता के साथ साथ हम उसको भी लपेटते जाएंगे। और गाइस मैं आपको फिर दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक, और आप बताइएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। topiari बनाने का एक बेनिफिट ये है, जो पौधा होता है हमारा उसका लुक काफ़ी अच्छा हो जाता है। और क्योंकि हमें पौधे को ग्रो करना होता है, काफ़ी अच्छे तरीके से लेंदी बनाना होता है और घना बनाना होता है, तो उसके लिए भी topiari बेहद ही अच्छी होती है गाइज। देखिए गाइज, मैंने फाइनली सारी जो रस्सी थी हमारी वो अपनी स्टिक पर इस तरह से राउंड राउंड में लपेट दी है। और आप देख सकते हैं अभी जो हमारी ये बची हुई है ब्रांचेज पौधे की, अब वो भी हम इस तरह से जैसे रस्सी लपेटी थी इसी तरह से ही इस स्टिक पर लपेट देंगे। सारी जितनी भी हमारी ब्रांच बची हुई हैं सारे इस पर आप देख सकते हैं मैंने इस पर लपेट दी है गाइस। तो गाइस आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड फैमिली के साथ भी इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा गाइज। तो आप देख सकते हैं मेरी topiari का ये फाइनल लुक है। और इसकी जो आगे ये इसको हम पिंचिंग कर देंगे ताकि हमारा जो पौधा है वो घना बन जाए गाइज। और दिखा देखिए मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ गाइज। पंद्रह दिन बाद का ये अपडेट है, topiari बनाने के पंद्रह दिन बाद का ये अपडेट है। आप देख सकते हैं कितना घना मेरा ये पौधा हो गया, कितनी खूबसूरत सी हमारी topiari लग रही है गाइज। और अभी इस पर फ्लोरिंग होने लगेंगी और जब इसमें फ्लोरिंग होगी गाइज तो बेहद ही खूबसूरत ये लगने वाली है। वीडियो कंप्लीट देखने के लिए thank you, thanks for watching Aaru Angel vlogs.